जीएस पेपर थ्री UPSC, ठीक है, तो परेशान मत हो, जीएस पेपर थ्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें मैं आपको मनी लॉन्ड्रिंग बताऊंगा, पीएमएलए बताऊंगा, साथ ही साथ जो इंडिया में फ्रॉड हो रहे हैं वो बताऊंगा, ठीक है। तो इसीलिए इस पे सवाल आ चुका है और फिर से आएगा। आप एक बात समझो, ठीक है, हाँ पता है मुझे, बड़ा अच्छा लगा आपको देख के पिक्चर्स। इंडियन एक्सप्रेस में ये एक आर्टिकल छपा है और ये काफी न्यूज में भी था। ये जो दो मोहतरमाएं आपको दिख रही हैं, ये एक है Jacqueline Fernandez और एक है Nora Fatehi, ठीक है। तो अभी दोनों एक दूसरे से लड़ रही हैं। Nora Fatehi ने Jacqueline Fernandez के खिलाफ केस डाल दिया, डिफेमेशन। देखते हैं ना सब कितना खोखला है, है ना। ये जो आपको चमक धमक बाहर से दिखती है ना, कुछ है नहीं है, ये सब बेकार है, ठीक है। अब ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा, है ना, बट आप समझ जाओ जो मैं बोलने की कोशिश कर रहा हूं। बिक तो सब कुछ रहा है, है ना, कोई कुछ बेच रहा है, कोई कुछ बेच रहा है, लेकिन उसकी जो कीमत है ना वो बड़ी भारी है। बात करेंगे दोस्तों उसकी। देखिए बॉलीवुड में आप समझिए कि हम सबको पता है इंडस्ट्री कैसे काम करती है और मूवीज एक तरीके से बहुत जरूरी भी हैं। कई बार मूवीज क्रांति ले आती हैं। मूवीज ठीक है कि एंटरटेनमेंट का साधन है, बहुत जरूरी है। कुछ एक्टर्स ऐसे हैं जो वाकई में लेजेंड हैं, जैसे अभी मैंने हाल ही में अमिताभ बच्चन के बारे में पढ़ा और फिर मुझे लगा कि इनके और भी इंफॉर्मेशन मुझे चाहिए होगी, तो ये ऑडियो बुक मैंने सुनी। अब ये ऑडियो बुक मैंने सुनी कुकू एफएम पे। देखिए कुकू एफएम की अगर हम बात करते हैं तो मैं तीन चीजों से, तीन ऐसे पॉइंट्स हैं जिनकी वजह से मैं कुकू एफएम काफी ज्यादा सुनता हूं और अब मैं आपको भी रिकमेंड करना चाहता हूं। पहला, किताबें। यहां पे आपको बेस्ट सेलर्स बुक्स मिलेंगी और ये किताबें वैसे आपको खरीदनी पड़ेंगी, पढ़ने में भी टाइम जाता है। अब ऑडियो बुक और बुक समरीज के फॉर्म में कहीं पे भी आप सुन सकते हैं, कहीं पे भी। तो दूसरा पॉइंट आ गया फ्लेक्सिबिलिटी। आप कहीं सफर पे जा रहे हैं, बस में बैठे हैं, कुछ काम कर रहे हैं, आपने आराम से हेडफोन लगाया, किताबें सुनना शुरू कर दिया, ऑडियो बुक्स और बुक समरी सुनना शुरू कर दिया, तो ये आपको कितना ज्यादा फायदा देता है। दूसरा, तीसरा पॉइंट जो है और सबसे इंपॉर्टेंट, एक तो इनका जो पूरा का पूरा सब्सक्रिप्शन है, मैं आपको बता दूं, वो इस समय 50% डिस्काउंट पे है। आपको Coupon code यूज करना है SGS50। Description और कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, जैसे ही आप उस लिंक को क्लिक करेंगे आप प्ले स्टोर पे डायरेक्ट होंगे, ऐप को डाउनलोड करिए, Coupon code को अप्लाई करिए। तीसरा नॉलेज, लगभग हर क्षेत्र में ऑडियो बुक्स और बुक समरीज अवेलेबल है, चाहे वो इकोनॉमिक्स हो चाहे हिस्ट्री हो। तो फटाक से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं कुकू एफएम को और ज्ञानी बनिए। ऑडियो बुक्स और बुक समरीज, ढेरों ऑडियो बुक्स और बुक समरीज आप सुन सकते हैं। ओके, चलो तो हम स्टेप बाय स्टेप चलते हैं यहां पे कि क्या हुआ है, क्यों डिफेमेशन केस फाइल किया, उसके बाद डीप डाइव इन करेंगे कि मैटर क्या है। सबसे पहले यहां पे Jacqueline Fernandez के ऊपर Nora Fatehi ने मानहानि का दावा किया है। मानहानि का दावा क्यों किया जाता है? जैसे मान लीजिए कि कोई कुछ आपको बोल रहा है और कितने का भी आप डिफेमेशन केस डाल सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि ये मेरे लिए बहुत घातक है, मैंने कुछ किया ही नहीं, जबरदस्ती इंसान मेरे पीछे पड़ा है, तो आप डिफेमेशन केस कर सकते हैं। अब ये बता रही Nora Fatehi बोल रही कि ये मेरा करियर डिस्ट्रॉय करेंगी, ये मेरे करियर को खत्म करने की कोशिश में है। ये बोल रही हैं कि मैंने तो कुछ नहीं किया। देखिए, कुछ नहीं किया तो अब हम यहां पे अपने मेन टॉपिक पे आते हैं। यहां मनी लॉन्ड्रिंग है। मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है? मनी लॉन्ड्रिंग, मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब यह होता है पैसा इधर का उधर, ब्लैक का पैसा व्हाइट। ब्लैक का पैसा क्या होता है? टैक्स बचाने के लिए जो आप, जैसे मान लीजिए कि अगर आपके पास दस रुपए और आपके पास उसका हिसाब नहीं है कहां से आए, तो वो ब्लैक मनी हो गया। यानी कि उतना आपको टैक्स देना था वो आपने बचा लिया। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे सौ रुपए मैंने कमाए, पचास रुपए मुझे टैक्स देने हैं, लेकिन अब मैं बोलूंगा कि भाई सौ रुपए में पचास रुपए तो टैक्स चला गया, उसमें एक जीएसटी अट्ठारह परसेंट, बाकी इनकम टैक्स चला गया, तो मैं क्यों टैक्स दूं? जो अमीर लोग होते हैं ना, वो टैक्स को ऐसे टैक्स प्लानिंग करो ना, लेकिन वो टैक्स का पैसा चोरी कर लेते हैं। अब ये चोरी जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग के थ्रू होती है, हवाला के थ्रू होती है, शेल कंपनीज के थ्रू होती है। हवाला ट्रांजैक्शंस होते हैं कि इधर का पैसा फॉरेन, जैसे अभी जब डिमोनेटाइजेशन हुआ तो हवाला का पैसा किधर से किधर हुआ है, नाम तो मैं नहीं लूंगा, रिपोर्ट्स में अवेलेबल है, आप देखिएगा कि ऐसी ऐसी जगह से पैसा व्हाइट हुआ है कि आपके होश उड़ जाएंगे कि मैंने तो कभी ऐसा सोचा ही नहीं था कि यहां से ब्लैक का पैसा व्हाइट हो सकता है। ठीक है, तो आप ये समझिए कि, कि ये समझिए कि ये मनी लॉन्ड्रिंग में सबसे पहले आता है प्लेसमेंट। प्लेसमेंट मतलब क्या होता है कि जब आपका पैसा, जो भी आपका पैसा है, क्योंकि आपका वो ब्लैक का पैसा है, ब्लैक का पैसा कैसे है कि आप क्या करेंगे, आप वो कैश में पैसा रखेंगे। जैसे अगर मान लीजिए कि बैंक में पैसा आया, अब बैंक में पैसा आया तो सरकार की नजर में है। अब मान लीजिए आपका मंथली एक करोड़ रुपए आ रहा है, तो एक करोड़ में से सरकार जिसका जितना उसका टैक्स बन रहा है, आमतौर पे पांच लाख तक आपको टैक्स नहीं देना, पांच लाख के ऊपर टैक्स लगेगा इनकम टैक्स, बीस लाख के ऊपर अगर आप जा रहे हो तो जीएसटी लगेगा। तो एक करोड़ में इनकम टैक्स प्लस जीएसटी, आप सुपर रिच में आ गए तो पच्चीस परसेंट प्लस अट्ठारह परसेंट, मतलब आधा पैसा एक करोड़ में से पैंतालीस से पचास लाख आपको यहां पे देना है किसको, सरकार को। तो अब आप बोलोगे मैं वो पैसा नहीं दूंगा, तो आप क्या करोगे, कैश में पैसा लोगे। अब कैश में पैसा लोगे तो कभी भी रेड पड़ सकती है। तो अब उस कैश वाले को आप ऐसा दिखाओगे ना कि ये मेरा सही पैसा है, तो इसमें सबसे पहले आपका जो पूरा का पूरा कैश है वो आपने सिस्टम में लगाया, आपने गोल्ड खरीद लिए, नहीं तो आपने इधर उधर पैसा इन्वेस्ट कर दिया। अब इसको कहते हैं प्लेसमेंट। प्लेसमेंट मतलब आपका जो इलीगल पैसा है लीगल तरीके से आपने फाइनेंशियल सिस्टम में घुमा दिया।
दूसरा होता है लेयरिंग। लेयरिंग मतलब इतना लेयर कर दो उसको, इतना लेयर, आपने किसी को ट्रांसफर किया, उसने कैश निकाला, फिर उसने कहीं और ट्रांसफर कर दिया, उसने कैश निकाला, तो क्या होता है ना, सरकारें पकड़ नहीं पाती हैं। एक बार कैश निकाला तो सरकार की नजर में वैसे ही नहीं जाएगा, ठीक है। मान लीजिए कि जैसे किसी के अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हुआ है, वहां से कैश निकलेगा, किसको कैश गया, कहां पे कैश गया नहीं पता, तो क्या पैसा घूमता रहता, घूमता रहता है। इसको कहते हैं लेयरिंग। सरकार ट्रेल नहीं पकड़ पाती कि पैसा गया तो गया कहां। और आखिरी में आता है इंटीग्रेशन। आपका पैसा घूम घाम के आपके पास ही आ गया वो पैसा कहीं से, क्योंकि ट्रेल पकड़ नहीं पाए, वो आपको ही ट्रांसफर है, कहीं इन्वेस्टमेंट हो गया, तो आपका ब्लैक का पैसा व्हाइट हो गया। इसको कहते हैं पीएलआई, प्लेसमेंट लेयरिंग इंटीग्रेशन। ये तीन स्टेप होते हैं मनी लॉन्ड्रिंग के, समझ रहे हो। जैसे वो कपड़े को धो के लॉन्डर नहीं किया जाता, वैसे मनी को एकदम गंदे पैसे को एकदम धो धा के एकदम बढ़िया सुंदर पैसा बना दिया जाता है। इसको कहते हैं ब्लैक का पैसा व्हाइट होना। तो अब आप बोलेंगे Nora Fatehi और Jacqueline Fernandez में ऐसा क्या हो गया कि इनकी मनी लॉन्ड्रिंग में इनकी पूछताछ हो रही है। Sukesh Chandrasekhar, लेक्चर लिया मैंने, 7 लाख के ऊपर व्यूज है, आप देखिएगा। Sukesh Chandrasekhar भैया, ये इंसान जो है, इसने बड़े बड़े लोगों को बेवकूफ बनाया है, इसने बड़े बड़े लोगों को बेवकूफ बनाया है और बड़े बड़े लोगों का कटा है। आप समझिए कि Sukesh Chandrasekhar ने क्या क्या किया। सबसे पहले तो इसने बिजनेसमैन से लेकर पॉलिटिशियन से लेकर सबका पैसा ऐंठा है। ये इससे पहले भी एक्टर से पैसा ऐंठ चुका है। इसने सबसे पहले अपने दोस्त को बेवकूफ बनाया, अपने दोस्त से ही 1.5 करोड़ रुपए खरीद लिए, अ, ऐंठ लिए उसने। बहुत अमीर दोस्त था कि मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा। भैया जब जयललिता की <laughs> पार्टी, जब जयललिता की मौत हुई तो सिंबल को लेकर कंट्रोवर्सी हुई। इसने बताया मेरा इलेक्शन कमीशन में बहुत बड़ा पौवा है, मुझे 100 करोड़ दो, मैं आपको सिंबल वो 2 पत्ते वाला था ना वो मैं दिला दूंगा आपको। ये हिसाब किताब। ये Jacqueline Fernandez के पास पहुंचा कि 500 करोड़ की मूवी में बनाऊंगा, खूब बढ़िया बढ़िया गजब गजब गिफ्ट दिए यहां पे। जेल में इसको पकड़ा, इसको इसकी जो वाइफ है लीना पॉल, पहले शादी की, बोला कि मैं ये हूं, मैं वो बहुत बड़ा प्रोड्यूसर हूं, मद्रास कैफे मूवी में छोटा सा रोल प्ले किया था Sukesh Chandrasekhar की वाइफ ने। बाद में लीना पॉल को असलियत पता चली तो दूर हो गए, लेकिन फिर वो दोनों वापस आ गए, ठीक है। अब आप ये समझिए कि जिस जेल में, तिहाड़ जेल में बंद था ना, एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने कमाल का काम किया, ठीक है, एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने कमाल का काम किया, लेकिन दूसरी तरफ आपको भयानक करप्शन मिलेगा, क्योंकि रिपोर्ट्स के हिसाब से, ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूं, ऐसे रिपोर्ट्स कह रही है कि इसने पूरे जेल को खरीद लिया था। जेल में वीआईपी ट्रीटमेंट ऐसा बताया गया है कि 30 से 40 करोड़ तो ये जेल के ऊपर खर्च करता था, ऐसा हिसाब किताब। तो अब Sukesh Chandrasekhar Jacqueline Fernandez के पास गया और बोला कि सुनो, मैं बढ़िया वेब सीरीज बना रहा हूं, ठीक है, और 500 करोड़ की पूरी वेब सीरीज है। तो उसने बोला ठीक है, बढ़िया है। अब ऐसा ही आरोप लगा कि Jacqueline Fernandez को भारी भरकम गिफ्ट दिए। अब उसमें Nora Fatehi का भी नाम था कि Nora Fatehi को भी गिफ्ट गए हैं, बीएमडब्ल्यूज गई हैं, ये नाम था, ठीक है। तो अब Jacqueline Fernandez, Nora Fatehi, अब हुआ कि जब ईडी ने जांच की तो इसमें Jacqueline Fernandez विक्टिम है, ठीक है, मतलब ये अक्यूज्ड है, सॉरी, कि इसमें ये भी शामिल है, है ना। और ये Sukesh Chandrasekhar की अभी हालांकि केस चल रहा है, अभी हम कुछ कह नहीं सकते, ये आरोप है Jacqueline Fernandez पे। अब Jacqueline Fernandez ये कह रही है कि इसमें Nora Fatehi भी शामिल है।
अब Nora Fatehi को तो आपने क्लीन चिट दे दी, आपने उनको बना दिया क्या गवाह, और मुझे आपने कटघरे में खड़ा कर दिया। तो इसीलिए Nora Fatehi ने Jacqueline Fernandez के ऊपर केस दायर कर दिया है कि तुम मुझे बदनाम कर रही हो, मेरा तो इससे कुछ लेना ही देना नहीं है, लेकिन तुम मुझे बदनाम कर रही हो, और बदनाम मतलब यही है कि मेरा करियर इससे खराब हो रहा है, मेरी रेपुटेशन खराब हो रही है। तो ये पूरा का पूरा केस है। तो फतेही की प्ली में यही है कि मैं defamatory imputations due to malicious reasons, कि तुम्हारे इरादे नेक नहीं है और इसीलिए मेरा करियर जो है वो तुम खराब करना चाह रही हो। तो ये पूरा का पूरा मैटर है, ठीक है, ये चीज है। अच्छा, ये prevention of money laundering act ये ईडी का हथियार है। 1956 में ईडी बना, 2002 में पीएमएलए आया और लगातार ये स्ट्रेंथन होता रहता है, लगातार इसमें अमेंडमेंट किए जाते हैं। वियना कन्वेंशन के हिसाब से था किसी को छोड़ना नहीं है। हालांकि कन्विक्शन रेट लो है, लेकिन फिर भी पीएमएलए बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग है। वैसे मैंने मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर भी पूरा का पूरा लेक्चर बनाया है। तो अब इनकी जो रिटन स्टेटमेंट है, ठीक है, अपीलेट ट्रिब्यूनल में अभी पड़ी हुई है, और वही बोला है कि देखिए ये जबरदस्ती मुझे जो है वो फंसाने की कोशिश की जा रही है और मेरा तो इससे कुछ लेना ही देना नहीं है। Jacqueline Fernandez मुझे लगातार डिफेम कर रही है और मैंने कुछ नहीं बोला, लेकिन इस बार मैं चुप नहीं बैठूंगी। तो यही मैंने जो बोला यही सब लिखा हुआ है। अब आपको पता है कि Jacqueline Fernandez श्रीलंका से आती हैं और इनका करियर जो है वो काफी बॉलीवुड मूवी से, अभी इनकी एक रिसेंट बॉलीवुड मूवी आई थी ना, इनको वैसे राम सेतु की मूवी, राम सेतु की जब शूटिंग कर रही थी अभी कुछ ही महीने पहले, तो ये एयरपोर्ट से निकली, तुरंत ईडी ने धर पकड़ लिया कि आओ बेटा कोने में आओ, पूछताछ की Jacqueline Fernandez और फिर ये धर ली गई। अब यहां पे ईडी ने भी बहुत कुछ बोला है। Nora Fatehi जो है वो कनाडा से है, मोरक्को में पैदा हुई लेकिन कनाडा में पली बड़ी और फिर वो इंडिया आई, ठीक है। अब आप ये समझिए कि जैकलीन को धर लिया गया, लेकिन इनका इन्वॉल्वमेंट यही Sukesh Chandrasekhar, आपको बता दूं कि Fortis health care promoter Shivinder Singh, यहां से सुकेश का केस जो है भंडा फूटा, जेल में आता जाता रहा है ये। 200 करोड़ शिविंदर सिंह की जो बीवी है अदिति सिंह, उनसे कोविड के चलते ये 200 करोड़ रुपए ऐंठे हैं और यहां से ही इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की है। वहां पे फिर जब अदिति सिंह को पता चला कि भाई ऐसा कुछ है ही नहीं, देखिए अक्सर क्या होता है मैं आपको बताता हूं, शेल कंपनीज के थ्रू भी पैसा जो है वो मनी लॉन्डर किया जाता है, मतलब लॉन्ड्रिंग की जाती है। कैसे? जैसे मान लीजिए कि बहुत सारी कंपनी है, नहीं जैसे एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मेरा पैसा है, ठीक है, अब मेरा पैसा है, अब मेरे पास फालतू का पैसा है, तो मैं क्या करूंगा, शेल कंपनीज ढूंढूंगा। शेल कंपनीज क्या? फालतू की कंपनी जिनका कोई, जैसे एक कंपनी है बना लो बेवकूफ प्राइवेट लिमिटेड। अब बना लो बेवकूफ प्राइवेट लिमिटेड का ऑफिस मान लीजिए मुंबई में है। अब उसने बताया कि हम 100 करोड़ की कंपनी है, छोटे से कमरे में वो कंपनी जो है वो रजिस्टर होगी। आप जब उस कंपनी को देखने जाओगे ना तो कंपनी कहीं मिलेगी नहीं, बस एक फर्जी सा एड्रेस जो है वो लिखा होगा। अब उसमें क्या होगा, मेरा पैसा है, और मैंने पैसा जो है वो दे दिया। कहां दे दिया? किसी बाहर, जैसे सऊदी अरब में कोई आदमी बैठा है, मैंने 50 करोड़ उस पे उसको दे दिया। मान लीजिए मेरे पास 50 करोड़ इलीगल है। अब उसके पास ऐसे बहुत सारे 50 करोड़ 10 करोड़ आए, तो उस इंसान ने क्या किया, उस इंसान ने इस कंपनी में पैसा इन्वेस्ट कर दिया जिसका कोई ओरिजिन है नहीं। अब जब इस कंपनी में पैसा इन्वेस्ट किया तो 2-3 साल बाद ये कंपनी बोले कि हम दिवालिया हो गए हैं, कंपनी दिवालिया हो गए, 300 करोड़ डूब गए, वो सारे के सारे 300 करोड़ मिल जाएंगे जिन्हों जिन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया था। तो घूम फिर के पैसा किसके पास आ गया? हमारे पास आ गया। लेकिन इसमें एक पेच है, इंडिया में अगर आप करेंगे तो इंडिया सरकार जो है वो बहुत मारेगी, इंडियन सरकार को पता लग जाएगा। ऐसे में क्या करते हैं हम, दूसरे देश भागते हैं। टैक्स हेवेंस का नाम सुना है आपने? ये वो देश है जो आप कितनी भी बुराई करो, क्योंकि हमारे पास पैसे तो है नहीं, हम प्रॉब्लम में हैं, तो आप पैसा ले आओ, हमको पैसा खूब दो, हम आपकी बिल्कुल भी जानकारी किसी को नहीं देंगे। तो ये इन देशों से के साथ होता है, ठीक है ना। क्योंकि जिस दिन सरकार, सरकार क्या है ना, सरकार सऊदी अरब, मान लीजिए सऊदी अरब से हुआ या कहीं से भी हुआ, वहां से पूछेगी तो सरकार वो बता देगी सऊदी अरब कि अच्छा यहां यहां से पैसा गया है, ठीक है। तो ये हिसाब किताब है। तो इसी तरीके का Sukesh Chandrasekhar ने फायदा उठाया और 200 करोड़ जब अदिति सिंह को पता चला कि मेरे तो फालतू चले गए, तब एफआईआर दर्ज हुई और तब ये लपेटे में आए। और वही देखिए Sukesh Chandrasekhar क्या करता, इधर से पैसा लेता था और उधर पैसा देता था, ठीक है। Jacqueline Fernandez के साथ बहुत सारी फोटोज भी वायरल हुई हैं, ठीक है, और कनेक्शन तो देखने को मिला ही है। तो ये हिसाब किताब है। अब आपको एक चीज बता दूं कि ईडी का कहना है, ईडी ने इतना खतरनाक खुलासा किया है दोस्तों कि ईडी एक तो ये कह रही है कि Jacqueline Fernandez जो है वो एक तो हमारे साथ कोऑपरेट नहीं कर रही है। Jacqueline Fernandez ने एविडेंस को मिटाने की कोशिश की है, एविडेंस सबूतों के साथ छेड़छाड़ की है। Jacqueline Fernandez से जब पूछा जाता है तभी वो हमारे साथ कोऑपरेट करती है, एविडेंस जब दिए जाते हैं तभी वो हमारे साथ कोऑपरेट करती हैं, बाकी वो कोऑपरेट नहीं करती है। अब बात वही है कि ट्रायल चल रहा है और उसी के बाद ही डिसाइड होगा कि क्या होता है। फिलहाल ये लेक्चर था, I hope आप समझे होंगे। और जैसा कि मैंने बताया कि कुकू एफएम जबरदस्त ऐप, ढेरों बुक समरीज और ऑडियो बुक्स यहां पे आप सुन सकते हैं, बहुत सारे शोज आप सुन सकते हैं। इनफैक्ट यहां पे आपको मोटिवेशन भी मिलेगा, बायोग्राफीज आप सुन सकते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि नॉलेजेबल अगर आपको बनना है तो you can go for Kuku FM. Description और कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, ऐप को डाउनलोड करें और coupon code SGS50 को अप्लाई करें, आपको ईयरली सब्सक्रिप्शन पूरा 50% डिस्काउंट पे मिल जाएगा। तो I hope ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा। इसको जल्द, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.